ये है अंडे का फंडा, यानी कि anda bhurji. anda bhurji एक कॉमन डिश है, बट थोड़ी सी टेक्निक के साथ इसे बनाई जाए ना, ये बहुत ज़्यादा टेस्टी बनती है। वीकेंड को स्पेशल बना सकती है और मुंबई का एक फेमस street food भी है। तो आज हम बनाएंगे मुंबई स्टाइल anda bhurji अपनी यूनिक टच के साथ। तो शुरू करते हैं आज की recipe. Let's start.
Hi everyone, मैं हूं Sunita, आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल Sony's Kitchen.
भुर्जी बनाने के लिए सबसे पहले मैंने जादू से प्याज काट लिया है। प्याज को मोटा-मोटा काट कर ले। तीन मीडियम साइज़ के प्याज के लिए तीन मीडियम साइज़ के टमाटर को काट कर ले ले। सब कुछ जादू से ही काट लिया है, देख सकते हैं। आधा शिमला मिर्च भी लिया है मैंने, ये लीजिए, ये भी कट गई। अब बनाने की बारी। तो यहाँ पर मैं ले रही हूँ एक पैन, इसमें मैंने एक बड़ा चम्मच बटर लिया है। फ्लेवर बहुत अच्छी आएगी बटर की, और साथ में तेल भी लेना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो बटर जल जाएगी। दो से तीन चम्मच तेल भी ले लीजिए और तेल के गर्म होने पे प्याज डाल दे। प्याज को ट्रांसलूसेंट होने तक ही पकानी है, ब्राउन करने की ज़रूरत नहीं है। अब यहाँ पर क्योंकि प्याज को मैंने मोटा-मोटा काट कर लिया है, इस वजह से प्याज ज़्यादा पानी नहीं छोड़ेगी और हमारा जो भुर्जी है वो चिपचिपी नहीं बनेगी। ये आपके लिए पहली टिप है कि प्याज को आप बहुत ज़्यादा बारीक काट कर ना लें। नॉर्मली जो स्ट्रीट फूड्स होते हैं, जो शेफ्स बनाते हैं, वो बहुत बारीक काट कर लेते हैं, बट ये मेरी, अ, स्टाइल है बनाने का और मेरी मम्मी ऐसे ही बनाती है, थोड़ी सी रफली चॉप करती है प्याज को। तो आप भी इसी तरीके से बनाकर देखना, आपको बहुत अच्छा लगेगा। अब मैं डाल रही हूँ आधा इंच का अदरक और पाँच से छः कली लहसुन के, दोनों को मैंने कूट कर डाला है। कूट कर डालने से टेस्ट बहुत ज़्यादा अच्छा आता है। अब थोड़ी देर अदरक लहसुन को प्याज के साथ हम भून लेते हैं, फ्राई कर लेते हैं। फ्लेम को मैंने मीडियम पे रखा है और मैं बीच-बीच में चलाते हुए इसे फ्राई कर रही हूँ। अब आती है टमाटर की बारी। टमाटर मैंने डाल दिए हैं और टमाटर डालते ही स्वाद अनुसार नमक ज़रूर से डाल दे। नमक मैंने एक ही साथ में डाला है, चाहे तो आप थोड़ी सी नमक अब डालें और बाद में अंडे डालने के बाद नमक और ऐड कर सकते हैं, बट मैं एक ही साथ में नमक डाल दे रही हूँ। अब अच्छे से मिक्स करेंगे और टमाटर को अच्छे से गलने तक पकने देंगे। फ्लेम को मीडियम पे ही रहने दें और ऐसे आपको चलाते हुए टमाटर को अच्छे से पका लेनी है। भुर्जी बनाना बहुत आसान है दोस्तों। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं टमाटर ऑलमोस्ट गल गई है, तो मैं इसमें डाल रही हूँ आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, डेढ़ छोटा चम्मच मैंने कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाला है। अब इसमें जाएगा एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर, एक छोटी चम्मच चिकन मसाला, एक छोटी चम्मच भर के कसूरी मेथी ज़रूर डालें, ये इसे बिल्कुल भी स्किप ना करें, इससे टेस्ट बहुत अच्छी आती है। सभी मसालों को अच्छे से मिक्स कर ले। फ्लेम अभी भी हमने मीडियम पे ही रखी है। ये जो पाउडर मसाले हैं ये जलनी नहीं चाहिए, इसीलिए कंटिन्यूसली मिक्स करते रहे। थोड़ी देर के लिए मसालों को प्याज और टमाटर के साथ ज़रूर से पकाएं, इससे मसालों की कच्चा टेस्ट निकल जाएगा।
अब आप देख सकते हैं सारे मसाले अच्छे से पक चुके हैं, इसमें से तेल भी अलग होने लगी है साइड में से। तो मैं डाल रही हूँ तीन कटे हुए हरी मिर्च, क्योंकि मैंने कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाली है। अब अगर आप चाहें तो हरी मिर्च की क्वांटिटी को कम भी कर सकते हैं। और लास्ट में डालेंगे शिमला मिर्च। शिमला मिर्च को पहले ही ना डालें, ये लास्ट में ही हमेशा जाती है और लास्ट में डालने से इसकी जो बाइट्स है वो अच्छी लगेगी। पहले ही डाल देंगे तो बहुत ज़्यादा पक जाएगा, गल जाएगा, जो कि अच्छा नहीं लगेगा। अब ये सारे मसाले पक गए हैं, शिमला मिर्च भी जितनी हमें पकानी थी उतनी पक गई है। तो अब जाएगा इसमें अंडे। तो फ्लेम को इस समय लो पे कर दीजिए और एक एक करके अंडे फोड़ कर डाल दीजिए। मैं कुल इसमें दस अंडे डाल रही हूँ। और यहाँ पर हमेशा की तरह अंडे एक हाथ से फोड़ने की कोशिश में मैं फिर से नाकामयाब हो गई और दोनों हाथ से अंडे फोड़ करके डाल दिए हैं। एक एक करके दस अंडे मैंने फोड़ कर यहाँ पर डाल दिए हैं। और यहाँ पर एक और टिप है आपके लिए, देखिए जो शेफ्स होते हैं, जो स्ट्रीट फूड वाले होते हैं, नॉर्मली महाराष्ट्र में, मुंबई में जो anda bhurji स्ट्रीट में मिलती है, वो जो भुर्जी होती है बहुत ज़्यादा चूरा होता है उसका, मतलब बहुत ज़्यादा क्रम्बल कर देते हैं एकदम। अभी आपको एकदम अच्छे से मिक्स करना होगा और धीरे-धीरे वो खिला खिला हो जाएगा तो बहुत छोटे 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 दाने जैसे हो जाएंगे। बट मुझे anda bhurji थोड़े बड़े बड़े चंक्स पसंद है, जैसे मेरी मम्मी बनाती है। मेरी मम्मी बचपन में ऐसे ही बनाती थी हमें, मतलब मुझे वो मम्मी वाला anda bhurji बहुत ज़्यादा पसंद है। भले मैं मुंबई स्टाइल में बना रही हूँ, मुझे चंक्स वैसे ही चाहिए, मुझे खाते हुए अंडे की वो बाइट्स चाहिए होती है। इसीलिए मैं देखिए आप देख रहे हैं मैं हल्का से इसे स्टर कर रही हूँ, फिर छोड़ दे रही हूँ, फिर हल्का सा स्टर कर रही हूँ, मैं एकदम से इसे मिक्स नहीं कर रही हूँ। अगर आपको बिल्कुल छोटे-छोटे क्रम्बल चाहिए तो आप अच्छे से मिक्स कर लीजिए और कंटिन्यूसली चलाते रहे। फिर जैसे जैसे ये खिला खिला होगा, छोटे-छोटे आपको क्रम्बल में भुर्जी मिलेगी। बट मुझे इसके बाइट चाहिए, यानी कि मुझे चंक्स जैसा चाहिए अंडा, इसीलिए मैं धीरे-धीरे इसे स्टर कर रही हूँ ताकि ये जले भी ना और इसके बाइट्स मुझे मिले। तो यहाँ पर ये टिप है आपके लिए, तो आपको जैसे पसंद है आप वैसे कर सकते हैं, लेकिन मैं कहूँगी मेरे जैसे एक बार इस तरीके से बना कर देखिए, आपको anda bhurji थोड़ा सा अलग, थोड़ा सा हटके और मज़ा ज़रूर आएगा। और एक चीज़, anda bhurji कुछ लोगों को थोड़ी सी हल्की सी चिपचिपी सी पसंद होती है, तो कुछ लोगों को एकदम खिला खिला anda bhurji पसंद होती है। तो आपके टेस्ट के ऊपर डिपेंड करती है कि इसकी कुकिंग प्रोसेस को आपको कहाँ पर स्टॉप करना है। तो मुझे खिला खिला भुर्जी पसंद है, तो मैं इसे थोड़ी देर और पकाऊंगी और हल्का सा पकाऊंगी मैं इसे। बट उससे पहले मैं एक और इंग्रेडिएंट डालूंगी जिसकी वजह से anda bhurji नेक्स्ट लेवल की टेस्ट हो जाएगी। तो ये है पाव भाजी मसाला, इसे आप ज़रूर से डालें। मुंबई के स्ट्रीट फूड में पाव भाजी मसाला डाले बगैर anda bhurji बन ही नहीं सकती, तो आप ये ज़रूर से डालें। और पाव भाजी मसाला भी थोड़ी सी सिनेमेटिक स्टाइल में डालना चाहती थी क्योंकि आप लोगों को वही स्टाइल की कुकिंग पसंद आती है, बट नाकामयाब हो गई फिर से। कोई नहीं, फिर ट्राई करेंगे कभी। और देखिए anda bhurji बन चुकी है, मैं लास्ट में डाल रही हूँ कटी हुई धनिया पत्ता, इसे आप बिल्कुल भी स्किप ना करें, ठीक है। anda bhurji तैयार है तो किस बात की देरी, चलिए पाव को तैयार कर लेते हैं और गर्मा गर्म सर्व करते हैं। पाव को सेकने के लिए बटर तो ज़रूर से चाहिए ही, साथ में मैंने यहाँ पर टमाटो केचप लिया है एक बड़ा चम्मच, क्योंकि हमारे पास तो कोई पाव भाजी नहीं है तो टमाटो केचप डाला है और थोड़ी सी आधी छोटी चम्मच इतना पाव भाजी मसाला और धनिया पत्ता कैसे स्किप कर सकते हैं, ये तो ज़रूर से जाएगी ही। भुर्जी के लिए पाव सेकने का तरीका मेरी थोड़ी सी अलग है, आप भी इसी तरीके से सेक करके पाव को भुर्जी के साथ एंजॉय करें, आपको ज़रूर मज़ा आएगा। फ्लेम को मीडियम पे ही रखें और दोनों तरफ से अच्छे से पाव को सेक ले। पाव को यहाँ पर हमें कड़क नहीं होने देना है, लेकिन ऊपर से और नीचे से अच्छे से लेयर को हमें क्रिस्पी करके फ्राई करना है। अंदर से पाव वही नरम सॉफ्ट रहेगी, बिकॉज अंदर बटर और सारे मसाले भी गई है, तो पाव भी बढ़िया से फ्लेवरफुल बन गई है। और हाँ, एक ज़रूरी सूचना, जब तक मैं पाव सेक रही हूँ तब तक आप चाहे तो वीडियो को लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, आपको ऐसे ही मज़ेदार रेसिपीज़ इस चैनल पर मिलती रहेगी। और हाँ, मेरी बकवास सुनने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। ये वीडियो आपको कैसी लगी, ये रेसिपी आपको कैसी लगी, कमेंट में ज़रूर बताना। कमेंट सेक्शन में मैं आपकी वेट कर रही हूँ। ऐसे ही रेसिपीज़ देखती रहनी है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। आज के लिए इतना ही, bye bye and take care.